हेलो दोस्तों, भाइयों, बहनों, मित्रों, आप सभी लोगों का आज स्वागत है मेरे चैनल अविरल धारा पे। आइए आज इस वीडियो में देखते हैं कि जो भारतीय जलवायु है या आप कह सकते हैं जो Indian Climate है उसकी मुख्य विशेषताएं क्या हैं। What are the salient features of Indian climate. तो जैसे कि आपको पता है इंडिया का क्लाइमेट है Monsoonal climate. Monsoon climate की खासियत क्या होती है? कलर थोड़ा लाल आ रहा है, मैं इसको हरा पीला कर लेता हूँ। हाँ ओके। तो इंडियन Monsoon की क्या खासियत है भैया Indian Climate की, कि छह महीने हवाएं चलती हैं। ये इंडिया का पेनिनसुलर इंडिया मान लीजिए, इधर इंडियन ओशन है, तो छह महीने विंड्स चलती हैं फ्रॉम ओशन टू लैंड और जा करके बारिश करती हैं। और फिर सर्दियों में अगले छह महीने विंड चलती हैं लैंड टू ओशन। तो इंडिया का क्लाइमेट यही है, Monsoonal climate. इसको हम एक और वीडियो में बहुत डिटेल में देखेंगे कि हवाएं छह महीने समुद्र से जो है स्थल की ओर और फिर छह महीने स्थल से समुद्र की ओर चलती हैं। और बहुत सारे फिर बीच में क्लाइमेटिक चेंजेस आते हैं। साल भर का पीरियड, तीन सौ पैंसठ दिन का पीरियड, 365 डेज का पीरियड बड़ा पीरियड होता है। तो इन सारी चीजों में बहुत सारे चेंजेस जो आते हैं, वही चेंजेस और उनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वही कुल मिलाकर के Indian Climate की क्या हैं, विशेषताएं हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी क्या विशेषता है Indian Climate की। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैंने पहला पॉइंट लिखा है, reversal of winds, वही मैंने आपको यहाँ पे बताया हुआ है। जो Monsoon की सबसे बड़ी खासियत है, यही रिवर्सल ही इस Monsoon को एक अलग तरीके का क्लाइमेट बनाता है। अब आप देखिए कि क्या है कि विंड इसमें हवाएं छह महीने लैंड टू ओशन, फिर छह महीने ओशन टू लैंड। तो इस तरीके का विंड मूवमेंट होता है, रिवर्सल इन विंड डायरेक्शन होता है। मतलब साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट कब चलती हैं, साउथ वेस्ट, याद रखिए ये भैया साउथ है और ये है कौन सा वेस्ट, ये कौन सा है ईस्ट है इधर साइड में, और ये है नॉर्थ। तो हवाएं छह महीने साउथ वेस्ट इधर से इधर चलती हैं नॉर्थ ईस्ट की तरफ, और, और ये चलती कब है गर्मियों में, और अगले छह महीने नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट की तरफ इधर नीचे की तरफ आती हैं। तो ये पहली जो है वो प्रॉपर्टी है, या आप कह सकते हैं पहला फीचर है किसका, Indian Climate का। दूसरा फीचर क्या है, formation of alternate high and low pressure over land. Land के ऊपर जो है आप देखेंगे कि जो है वो अल्टरनेट हाई और लो प्रेशर बनते रहते हैं। कहने का मतलब यह है कि आप जब लैंड मास को देखेंगे, इंडियन लैंड मास को, कलर बदल लेता हूँ तो बताता हूँ। ओके, तो इंडियन लैंड मास को आप देखेंगे तो देखेंगे पहाड़ भी हैं, पहाड़ के नीचे मैदान है, उत्तर भारत के मैदान, मैदान के नीचे प्लेट्यू है भैया, ऊंचा सा उठा हुआ पेनिनसुलर प्लेट्यू है। तो आप देखेंगे कि हर जगह जो है वो सॉइल का नेचर जो है या रॉक का जो नेचर है वो अलग-अलग है और अलग-अलग एनर्जी को वो रिफ्लेक्ट करते हैं। तो पहाड़ों पे जो एनर्जी होगी वो अलग तरीके की होगी, या सोलर रेडिएशन जो रिसीव होगी, जो प्लेन है वहां पे अलग होगी, जो प्लेट्यू है वो अलग होंगी, और इसके कारण से जो हीटिंग होगी अलग-अलग जगह पर वो अलग-अलग तरीके से होगी। और जब अलग-अलग तरीके से हीटिंग होगी तो क्या होगा, जो alternate high and low pressure होंगे, अलग-अलग high pressure low pressure cells जो है वो डेवलप होते हैं लैंड एरियाज में अलग-अलग टाइम पे। ठीक है, तो ये दूसरी खासियत है कि फॉर्मेशन होता है किसका, alternate high and low pressure, low pressure cells का। और दिन रात के बीच में भी तापमान में अंतर होने के कारण इस तरह की परिस्थितियां उत्पन्न होती हैं। तो ये दूसरी खासियत हो गई। तीसरी खासियत क्या है भाई? तीसरी खासियत यह है कि सीजनल एंड वेरिएबल रेनफॉल, जो भारत का बा-, बारिश है, मतलब भारतीय, जब आप उपमहाद्वीप की इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात करेंगे तो यहाँ पर जो पानी बरसता है गुरु, वो अलग-अलग तरीके से बरसता है। अलग-अलग तरीके से कैसे होता है? सीजनल का मतलब क्या है कि एक पर्टिकुलर सीजन में जो समर के बाद वाला सीजन होता है, मतलब समर के साथ और समर के थोड़ा सा बाद, मतलब मई जून जुलाई के जो मंथ्स होते हैं उसमें बारिश ज्यादा होती है, तो सीजनल रेनफॉल होती है। बाकी महीनों में बारिश बहुत कम होती है। वेरिएबल का मतलब है कि ज्यादातर बारिश इन्हीं मई, जुलाई अगस्त सितंबर यही इसी में हो जाती है। बाकी जो अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी होते हैं इनमें बहुत ही कम रेनफॉल होती है। सर्दियों में जो बारिश होती है वो टोटल इंडिया की बारिश का खाली तीन परसेंट होती है, याद रखिएगा। और जो Monsoon से बारिश होती है वो टोटल कुल मिलाकर के लगभग पचासी परसेंट के अराउंड होती है Monsoon से होने वाली रेनफॉल। मतलब ज्यादातर रेनफॉल चार छह महीने ही कंसंट्रेटेड होती है। तो ये एक पॉइंट है कि सीजनल और वेरिएबल रेनफॉल होता है, अलग-अलग महीनों में अलग रेनफॉल होता है। समर मंथ्स में ज़्यादा रेनफॉल होता है, विंटर में कम होता है। फिर प्री Monsoon सीजन जो होता है उसमें भी थोड़ा बहुत जो है वो हीटिंग के कारण से रेनफॉल होता है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पॉइंट को याद रखिएगा गुरु। ओके, तो अगला क्या है, plurality of season. Next point is plurality of season. इसका मतलब यह है कि जो इंडिया की जो है वो वेदर कंडीशंस हैं वो चेंज होती रहती हैं और जो बड़े तीन सीजन हैं कौन कौन से हैं भैया? विंटर है, फिर है भैया समर है, और समर के साथ ही आता है आपका रेनी सीजन। ये तीन तो बड़े सीजन हो गए, विंटर, सर्दियां, गर्मियां और बरसात का सीजन। लेकिन इसके बीच में छोटे-छोटे सीजन्स भी आते हैं। जैसे आपने सुना होगा विंटर के बाद होता है फॉल ऑफ विंटर, सर्दियों के बाद वसंत ऋतु आती है, जैसे अभी का समय चल रहा है, तो ये क्या हो रहा है? फॉल ऑफ विंटर, ठीक है। तो मार्च वगैरह का जो टाइम होता है कुल मिलाकर के यही होता है फॉल ऑफ विंटर। फिर उसके बाद जो है वो फरवरी और मिड मार्च तक फॉल ऑफ विंटर हुआ। फिर स्प्रिंग सीजन आ जाता है, मार्च के लास्ट तक होता है स्प्रिंग, खूब फूल खिलते हैं। अभी देखिए एकदम बाग हरा भरा है, मार्च का टाइम है ना, आज 21 मार्च है, तो एकदम हरा भरा होता है। तो ये हो गया आपका स्प्रिंग। स्प्रिंग के बाद जैसे ही अप्रैल और मई आएगा, मतलब अप्रैल के आधे अप्रैल के बाद फिफ्टींथ अप्रैल के बाद शुरू हो जाएगी समर, और झमाझम जो टेम्परेचर है वो बढ़ेगा, 40 डिग्रीज तक जाता है। नॉर्थ इंडिया का टेम्परेचर, आदमी का बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है, उसी समय लू चलती है, बाहर निकलोगे ना चेहरा लाल हो जाएगा, बंदर बन जाओगे कुछ देर में, बानर जैसे हो जाएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर के समर सीजन आएगा, और समर के बाद ही फिर मई तक, मई के बाद जून में बेसिकली जो है वो स्टार्ट हो जाती है आपकी बारिश, रेनी सीजन आ जाता है, और फिर खूब झमाझम बारिश में लोग नहाते हैं, धान की फसल उस समय, ठीक है, खरीफ की फसल जो है वो चलती है, धान गन्ना ये सब होता है। तो वो खैर वो मैं एक वीडियो में बात कर चुका हूँ, आप देख लीजिएगा। और उसके बाद आती है ऑटम की सीजन। तो गर्मियां जब आपकी खत्म हुई, बारिश खत्म हुई, बारिश के बाद जो है वो आ गया ऑटम, दिवाली आती है। तो दिवाली उसी समय स्कूल में ऑटम ब्रेक होता है, तो याद रखिएगा ऑटम ब्रेक मतलब ऑटम का टाइम वही होता है। तो there is plurality of season, so it is important point. Season जो होते हैं प्लूरल सीजन्स होते हैं इंडिया में। ओके, इसके बाद अब हम देखते हैं लास्ट पॉइंट क्या है, characterised by natural calamities. India का जो भैया जलवायु है उसमें बहुत सारी आपदाएं विपदाएं आती हैं। अब आपदाएं विपदाएं का मतलब क्या है, 3-4 महीने में पानी खूब बरस रहा है, वही जून जुलाई अगस्त सितंबर में, उस समय बहुत सारे भागों में बाढ़ आती है, खूब आती है। कब आती है, कहाँ कहाँ आती है, जैसे भैया कोसी को बोलते हैं सौरव बिहार, तो बिहार में कोसी रिवर जो होती है वो खूब बाढ़ लेकर के आती है, गंगा की सहायक नदी है। वैसे ही दामोदर जो हुगली की सहायक नदी है, बंगाल में बाढ़ लेकर के आती है, इसको सौरो ऑफ बंगाल बोला जाता है। ऐसे ही जो ब्रह्मपुत्रा रिवर है जो असम और अरुणाचल से होकर के बहती है, वो असम और अरुणाचल में बाढ़ लेकर के आती है, तो वहां पर भी जो है वो तबाही मचाती है। कब? बारिश के सीजन में। तो ये बारिश के सीजन में पानी बढ़ता है और इसके कारण से क्या होते हैं, क्लैमिटीज आते हैं, जिनको हम बोलते हैं फ्लड या बाढ़ आते हैं। लेकिन जब वहीं बारिश का सीजन खत्म होता है, पानी धीरे धीरे नदियों का कम होने लगता है, उधर जो है वो ठंडियां आती हैं, ठंडियों में बहुत कम बारिश होती है, थोड़ा बहुत पश्चिमी विक्षोभ या वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस से होती है। फिर जब मार्च अप्रैल मई आना शुरू होता है, जून मई आते आते नदियों का पानी एकदम सूख जाता है, जिन जिन क्षेत्रों में तालाबों वगैरह में पानी भरा रहता है सूख जाता है, और फिर आना शुरू हो जाती है ड्रॉट, सूखे की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, और किसान माथा पकड़ के अपना माथा फोड़ते हैं कि भैया बरस जाओ रे बदरा, लेकिन बदरा जो है वो रहम नहीं खाता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ड्रॉट और फ्लड ये बहुत कॉमनली जो है वो इंडिया के बहुत सारे रीजन्स में होते हैं। राजस्थान वगैरह में तो फ्रीक्वेंट ड्रॉट्स होते ही रहते हैं। प्लस जैसे काला हांडी हो गया, सौराष्ट्र हो गया, आ, कुछ ऐसे बुंदेलखंड रीजन हो गया, इन सारे रीजन में भी सेमी एरिड टाइप के रीजन है, अर्धशुष्क टाइप के, जहाँ पर ये ड्रॉट कंडीशंस होती हैं। नदियों के साथ हमेशा बाढ़ जुड़ी होती है। उसके साथ साथ पहाड़ों में जब पानी ज़्यादा बरस जाता है तो होते हैं लैंड स्लाइड या मड स्लाइड, मिट्टी कट कट करके गिरती है, तो लैंड स्लाइड वहां पर पहाड़ों में होते हैं। फिर कहीं कहीं पर एवलांस वगैरह भी आ सकते हैं, अगर ज़्यादा बारिश हो गई या कुछ भी मतलब ट्रेमर आ गए तो एवलांस वगैरह भी आते हैं। तो एवलांस भी पार्ट ही है Indian Climate का, क्योंकि हवाएं जो होती हैं वही बर्फ को जमाती हैं पहाड़ों में, फिर वो टूट करके नीचे खिसकते हैं। तो इस तरीके से आप देखेंगे जो Indian Climate है उसकी ये मुख्य मुख्य खासियत है कि इसमें क्या होगा, रिवर्सल ऑफ विंड होता है, हवाओं की दिशा में परिवर्तन, जगह जगह पर अल्टरनेट हाई और लो प्रेशर होता है लैंड के एरिया, लैंड एरिया में, मतलब स्थल पर कहीं पर जो है वो उच्च दाब बनता है, कहीं निम्न दाब बनता है, लोकल विंड्स चलती हैं, जैसे लू चलती है नॉर्थ इंडिया में, ठीक है ना, एकदम गर्म गर्म हवा होती है। फिर सीजनल एंड वेरिएबल रेनफॉल, जो बारिश है उसकी प्रकृति क्या है, सीजन सीजन वेरी करती है, गर्मी में अलग तरीके की होती है, सर्दी में अलग तरीके की होती है और उसके अलग अलग प्रभाव होते हैं। प्लुरलिटी ऑफ सीजन, बहुत सारे सीजन्स होते हैं, है ना, मैंने बता दिया, summer, winter, fall of winter, autumn, ये सारी चीजें मैं डिस्कस कर चुका हूँ। और फिर बहुत सारी नेचुरल कैलेमिटीज या प्राकृतिक विपदाएं आती हैं। तो ये सारी, ये सारे मुख्य विशेषताएं थी किसकी, सेलिएंट Indian Climate की या भारतीय जलवायु की। अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ और नई चीजों के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, गुड नाइट, आदाब अर्ज है, सब्बा खैर, जो भी आप कह लीजिए, नमस्कारम, ठीक है। मिलते हैं, मेरे वीडियोस को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए और बने रहिए मेरे चैनल अविरल धारा के साथ। मैं ज्योग्राफी को आप लोगों को घोल के पिला दूंगा। Good night.